नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Dr Nagender Yadav है। आप चाहते हो कि आपका पैराकीट्स कभी भी बीमार ना हो, यानी हमेशा हेल्दी बना रहे। ऐसी क्या चीज़ें हैं जो कि आपको अपने घर में करनी चाहिए ताकि आपका तोता जो है कभी भी बीमार ना हो। तोते कुछ तो जो बीमार होते हैं खाने पीने की वजह से होते हैं, या कुछ ऐसी चीज़ें एनवायरमेंटल कंडीशंस होती है, एनवायरमेंटल फैक्टर्स होते हैं जिनका कि हम ध्यान नहीं रखते हैं। इस वीडियो के अंदर मैं उन सभी पॉइंट्स का कवर करने की कोशिश करूंगा जिसकी वजह से तोता जो बीमार होता है। यदि आप उन चीज़ों को एक एक करके आप सुधार लोगे तो आपका तोता जीवन में कभी भी बीमार नहीं होगा। एक जो हम सबसे बड़ी गलती करती हैं, आप देखा होगा कि हम अपने घरों के अंदर तोते के सामने हमेशा 24 आवर्स खाना रखा रहने देते हैं, यानी आपका बर्ड्स जो है over eating over eating over eating करता रहता है। सीड्स तो ठीक है, सीड्स में कोई दिक्कत नहीं, सीड्स खराब नहीं होते हैं, लेकिन आपने देखा होगा जैसे हम फ्रूट्स या वेजिटेबल्स या कोई और चीज़ उसको बॉयल करके हम पैरेट्स के सामने रख देते हैं। यदि आप देखेंगे कि गर्मी के टाइम में अक्सर देखा गया है कि 30 मिनट से ज़्यादा ही कोई भी चीज़ यदि बर्ड्स के केज के अंदर रखी हुई तो 30 मिनट के बाद आप देखेंगे वो चीज़ सड़ना शुरू हो जाती है, उसके अंदर बैक्टीरिया ग्रो करना शुरू कर देता है। हम इस तरफ ध्यान नहीं देते, वो फूड जो है सारा दिन उसके सामने रहेगा और आपका बर्ड्स का जब मन होगा उसको खाता रहेगा। धीरे धीरे आपका बर्ड्स जो है किसी न किसी बैक्टीरिया या वायरल इन्फेक्शन की चपेट में आना शुरू हो जाएगा, क्योंकि ये जो सड़ा हुआ फूड है जब आपका बर्ड्स खाएगा तो ऑटोमेटिक कहीं ना कहीं जा कर के उसको वो इन्फेक्शन क्रिएट करेगा। तब आपका बर्ड्स या तो वॉमिटिंग करना स्टार्ट कर देगा या धीरे धीरे खाना शुरू कर देगा, या आप देखेंगे उसका जो मोशन है पानी की तरह पतला हो जाएगा, यानी आप जिसको लूज मोशन आप कह सकते हैं, डायरिया करना शुरू कर देगा। ये सब जो है इस सड़े हुए खाने की वजह से ही है। इसलिए जब भी बर्ड्स को खाना आप केज के अंदर रखते हो, बिल्कुल घड़ी के हिसाब से आप टाइम देख करके 30 मिनट से ज़्यादा कभी भी आप अपने बर्ड्स को खाना मत छोड़ दिए। यदि आप 30 मिनट से ज़्यादा छोड़ते हो तो ये एक इंडिकेशन है कि आप अपने बर्ड्स को बीमार करने का एक मौका आप दे रहे हैं अपने बर्ड्स को। एक बर्ड्स के लिए लाइटिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। देखिए, लाइटिंग का मतलब ये होता है कि बर्ड्स को आपने नेचर के अंदर देखा होगा कि पक्षी सुबह सूरज उगते ही उठ जाते हैं, दिन भर अपना खाना ढूंढते हैं, शाम को दिन छिपने से पहले जा कर के अपने घोंसलों में जा कर के आराम से बैठते हैं। उसके बाद वो कुछ भी नहीं खाते हैं। इसलिए और हमारे घरों के अंदर अक्सर हमने देखा है, हमारे जो केज की लोकेशन होती है या तो ड्राइंग रूम में होती है या बेडरूम में होती है, अक्सर देखा गया है, या जो कॉमन घर का गैलरी वाला रूम होता है जिसमें हमेशा लाइट ओपन रहती है, उसके अंदर आपके की बर्ड्स के केज की लोकेशन होती है, क्योंकि वो एक ऐसी लोकेशन होती है जहाँ की आपका बर्ड्स आपको हमेशा आते जाते हुए देखता है। उस एरिया में लाइट शायद कभी ही ऑफ होती है, हमेशा ऑन रहती है। 24 आवर्स लाइट ऑन रहने से क्या है, बर्ड्स हमेशा स्ट्रेस में जाता है। स्ट्रेस में जाने का रीज़न ये होता है कि बर्ड्स को प्रॉपर रेस्ट नहीं मिलता, उसको नींद नहीं मिलती 8 से 10 घंटे की, जबकि नेचर के अंदर वो हमेशा 8 से 10 घंटे अपने केज घोंसले के अंदर बैठ करके अंधेरे के अंदर बिताते हैं। जब 24 फोर आवर्स लाइटिंग मिलती रहेगी और कंटिन्यूस स्ट्रेस रहेगी तो बर्ड्स में स्ट्रेस से रिलेटेड आपको सिम्टम्स मिलेंगे। आप देख रहे हो कि आपका बर्ड स्ट्रेस में है, अचानक से उसके बिहेवियर में चेंजेस आ गया, उसने काटना शुरू कर दिया, या उस लाइटिंग की वजह से, क्योंकि वो बोल तो सकता नहीं कि आप लाइट बंद कर दीजिए, उसकी वजह से वो इतना स्ट्रेस में जाएगा, गुस्से के कारण अपने फेदर्स को रिमूव करना शुरू कर देगा। इसलिए लाइटिंग का जरूर ध्यान रखें। बर्ड्स को कम से कम 10 से 12 घंटे अंधेरे वाली जगह पे रखें या रात होने पे आप उसकी लाइट ऑफ कर दीजिए और उसके केज को कोशिश कीजिए कपड़े से कवर कर दीजिए ताकि उसको पूरा एक नाइट का जो एनवायरनमेंट है वो फील हो और आपका बर्ड्स प्रॉपर तरीके से रेस्ट कर सके। परचेज के अलावा केजेस के अंदर जो एक अमूमन देखा गया कि उसका हाउस होना चाहिए, घर होना चाहिए जिसमें बर्ड्स जा करके पूरी तरीके से आराम से रेस्ट करके अपनी नींद को पूरा कर सके, क्योंकि परचेज में ना तो ढंग से बैठ पाता है ना ही अपनी नींद पूरी कर पाता है। केज के अंदर उसका घर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हम एक बार सुबह पानी लगा देते हैं, उस पानी को शाम तक बर्ड्स के सामने रखा रहने देते हैं। आप देखेंगे कि वो पानी शाम तक इतना गंदा हो चुका होता है, कई बार उसमें बर्ड्स अपना फी, फीकल मटेरियल भी उसी में कर देता है, फीसिस भी कर देता है, या केजिस का जो डस्ट वगैरह उड़ करके उस पानी के अंदर चला जाता है। पानी काफ़ी शाम तक पीने लायक नहीं रहता है और हम उस पानी को यदि नहीं हटाते हैं, उस गंदे पानी को यदि आपका बर्ड्स यानी आपका पैरेट्स पैराकीट्स जो भी हैं यदि पी लेते हैं तो आपके पक्षी जो है बीमार होना शुरू हो जाते हैं। इसलिए कोशिश करनी चाहिए कि पानी को या तो बॉटल सिस्टम आप रखिए कि बर्ड्स एक एक सिप करके पानी पीता रहे, उसमें फिर कोई इन्फेक्शन होने के चांसेस नहीं होंगे। यदि आपका ओपन है, आपने बाउल के अंदर पानी रखा, तो कोशिश कीजिए दिन में तीन से चार बार उस पानी को ज़रूर चेंज किए। उसका दूसरा प्लस पॉइंट ये भी होगा कि जितनी बार आप पानी चेंज करते हो उतनी आप बार जो है आपका बर्ड्स जो है पानी का इंटेक करता है, और जितना ज़्यादा बर्ड्स पानी पीता है उतना बर्ड्स की स्किन के लिए हेल्दी होता है। एक हम बर्ड्स के केजेस के अंदर हम एनरिचमेंट प्रोवाइड करने की कोशिश करते हैं, हम बर्ड्स को खूब सारे टॉयज़ प्रोवाइड करते हैं, लेकिन समय के साथ साथ क्या है, ये जो टॉयज़ हैं पुराने होने शुरू हो जाते हैं, या आपका पैराकीट्स क्या है उसको अपनी बीक से कई बार तोड़ देता है। जो टूटे हुए टॉयज़ हैं आपके, यदि वो आप एज सच केज में रहने देते हैं, उन केज को, उन उन टॉयज़ को यदि आपका पैराकीट्स दोबारा से चबाने की या काटने की कोशिश करता है तो उनके जो आपने देखा होगा टूटे हुए टॉयज़ उसकी माउथ के अंदर इंजरी कर सकते हैं, उसके टंग के अंदर इंजरी कर सकते हैं, उससे एक्सेस ब्लीडिंग हो सकती है और एक्सेस ब्लीडिंग की वजह से आपके बर्ड्स में डेथ भी हो सकती है, क्योंकि एक्सेस लॉस होना ब्लड बर्ड्स का बहुत रिस्की होता है। यदि बर्ड्स की टेन परसेंट बॉडी वेट से ज़्यादा यदि ब्लड लॉस हो जाता है तो बर्ड्स में ऑटोमेटिक डेथ होने की पॉसिबिलिटी रहती है। इसलिए इस प्रकार के टॉय जो कि टूटे फूटे आपके केज के अंदर, उनको समय रहते चेंज करते रहिए। ये एक रूटीन आप इस तरह से बना लीजिए कि हर दो या तीन महीने में आपने चेंज टॉयज़ को चेंज करते रहिए, क्योंकि बर्ड्स भी जो है एक टॉय से खेलते खेलते हमेशा बोर हो जाते हैं और जब उनको फ्रेश टॉय मिलेगा तो ऑटोमेटिक बर्ड्स पहले से ज़्यादा खुश होगा। इस प्रकार इस टॉयज़ के मामले में भी हमें सावधानी रखनी चाहिए और ये भी एक मुख्य कारण होता है कि आपका पक्षी बीमार होता है या इंजर्ड होने की पॉसिबिलिटी रहती है। रात को सोने से पहले हमने एक चेक लिस्ट बना लेनी चाहिए, जिसको हम कहते हैं कि सोने से पहले हमने अपने बर्ड्स के बारे में क्या-क्या पॉइंट्स देखा है, जो कि रोज़ आपको एक टाइम टेबल की तरह उसको फॉलोअप करना चाहिए। सोने से पहले सबसे पहले आपने कोशिश करना चाहिए उसका खाने का बर्तन, उसका पानी का बर्तन केज में से बाहर निकाल करके रख दीजिए। ट्रे जो आपकी है जिसमें दिन भर का वेस्ट मटेरियल था उसको निकाल करके साफ करके उसको वापस ट्रे को अपनी जगह रखिए और उसके ऊपर जो है एक क्लीन जो है न्यूज़पेपर आप बिछा दीजिए, ताकि रात भर में जो आपका बर्ड्स जो वेस्ट करेगा वो उस न्यूज़पेपर में एब्जॉर्ब होता रहेगा और सुबह आपको उसका जो केज है बिल्कुल साफ सुथरा मिलेगा। रात को यदि आप सोने जा रहे हो, सोने से पहले अपने बर्ड्स का केज चेक कर लीजिए कि उसका जो लॉक है प्रॉपर तरीके से लॉक है नहीं। यदि आपका दरवाज़ा खुला तो उसमें कोई जानवर उसको खोल करके उनके ऊपर अटैक भी कर सकते हैं, इसलिए सोने से पहले एक बार उसका लॉक जरूर चेक कर लीजिए आप। रात को पिंजरे को कवर करके हमेशा कपड़े से ज़रूर रखिए, क्योंकि ये बर्ड्स को एक प्रॉपर एनवायरनमेंट फील देता है, मतलब उसको नाइट का फील देता है कि रात अब नाइट हो गई है, अब उसका सोने का वक्त हो गया। तो आप जब कपड़े से उसको कवर करेंगे तो अंदर पूरी तरीके से अंधेरा हो जाएगा और आपका बर्ड्स कंफर्टेबली रिलैक्स होकर के आराम से अपनी नींद जो है आठ घंटे की पूरी लेगा। रात को लाइटिंग केज के ऊपर जितनी भी लाइटिंग है उनको ऑफ कर दीजिए ताकि बर्ड्स को लाइटिंग की वजह से कोई डिस्टर्बेंस ना हो। सोने से पहले अपने बर्ड्स की एक हैबिट रखिए। आप जब उसके मॉर्निंग पे जाते हो तो मॉर्निंग में सबसे पहले उसको गुड मॉर्निंग कहिए। सोते वक्त हमेशा अपने बर्ड्स को लास्ट वर्ड गुड नाइट कह के जरूर है, ताकि बर्ड्स को एक साइकोलॉजिकल ये हो जाए कि गुड नाइट कहने का मतलब है कि अब सोने का समय हो गया, अब डिस्टर्ब ना करें। यदि आप इन बातों का ध्यान रखेंगे तो आप अपने बर्ड्स को केज के अंदर बिल्कुल हेल्दी रख सकते हैं और इन पॉइंट्स को फॉलो करेंगे तो आपका बर्ड्स कभी भी बीमार नहीं होगा। उम्मीद करता हूं कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।